हेलो एवरीवन, आज हम लोग hydrant के colour code के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट जैसे hydrant होता है जो यूजुअली लगाया जाता है काफ़ी सारे इंडस्ट्री में, तो उसके भी colour code कुछ निर्धारित किए हुए हैं, ठीक है। तो आज हम उसके बारे में बात करेंगे। तो आगे चलते हैं हम लोग। जैसा कि देख रहे हो आप, हम्म, देख रहे होगे आप, N F P A standard के अकॉर्डिंग ही ये बनाया गया है। ब्लू कलर शो कर रहा है, मतलब यहाँ शुरू होता है रेड से, जो कि वाटर की जो फ्लो रेट होती है वो रेड है, मतलब बिलो जो 500, कहीं कहीं आप लोग देख, देखते होगे कि इसका बिलो 500 या 499 मतलब 499 उससे बिलो भी कहीं कहीं मेंशन रहता है, मतलब इनएडिक्वेट, मतलब कोई प्रॉपर फ्लो नहीं है इसका, पुअर कंडीशन बोल सकते हैं, ठीक है। और जैसे ही ऑरेंज में जाता है तो 500 से 599, ये जीपीएम, इसको हमेशा जीपीएम से शो किया जाता है, गैलन पर मिनट, इसको शॉर्टकट में जीपीएम से भी शो किया जाता है, ठीक है। 500 से नौ सौ निन्यानवे मार्जिनली एडिक्वेट, एक तरीके से इसमें थोड़ा उससे अच्छा, एडिक्वेट से थोड़ा अच्छा रहता है, ठीक है, इसका जो फ्लो रेट रहता है वाटर के। ग्रीन, ग्रीन में क्या होता है, ग्रीन टाइप के hydrant में 1000 से 1500 तक के बीच में रहता है, मतलब 1499 तक रहता है। और it means इसका गुड फॉर रेसिडेंशियल एरिया जो होते हैं ना, वो वहाँ के फ्लो रेट के हिसाब से काफ़ी अच्छा माना जाता है। और जो ब्लू कलर का, एक तरीके से कह सकते हैं लाइट ब्लू भी इसको यूजुअली रिफ़र किया जाता है, तो इसको 1500 से अबव के उसमें जीपीएम में रहता है इसका फ्लो रेट जो रहता है। और जो इसमें जो फ्लो रेट जो रहता है इसको माना जाता है, जब इवेल्युएशन के समय इवेल्युएट करते हैं तो इसको वेरी गुड फ्लो रेट माना जाता है। एक और डायग्राम से आप लोग जैसे समझ सकते हो कि क्लासिफिकेशन जैसे अलग-अलग क्लास में इसको क्लासीफाई किया है। क्लास सी में क्या किया है, 500 जीपीएम, इसको लीटर पर मिनट में भी डिफाइन किया है, ठीक है। 500 जीपीएम मतलब कि 1900 लीटर पर मिनट और उससे लेस, ठीक है। तो ये बैरल का है colour code है, और एक है नोज़ल का, टॉप एंड नोज़ल कैप जो ऊपर लगा होता है उसका। बैरल में सभी का कलर येलो ही रहता है ज़्यादातर, ठीक है। और जो मेन नोज़ल होते हैं कैप का जो ऊपर वाला कलर रहता है वो हमेशा अलग-अलग रहता है। रेड 20, इसका प्रेशर भी आपने मेंशन किया है, तो जैसे सबसे नीचे वाले का आप देख रहे होगे 20 पी एस I मतलब एक सौ चौदह के पी ए में मेंशन किया है, ठीक है। उसके बाद क्लास बी में 500 से नौ सौ निन्यानवे जी पी एम है, तो 1900 से उन्नीस सौ से सॉरी कहाँ गया, हाँ, तीन हज़ार सात सौ अस्सी लीटर पर मिनट मेंशन किया है। क्रोम येलो और ऑरेंज कलर का वो है जो वाटर क्या बोलते हैं, top and nozzle cap colour जो होता है वो, और बीस पी एस आई एक सौ चालीस के पी ए इसका वो है। प्रेशर सबका सेम ही है, ठीक है। अब इसके बाद जो क्लास ए है एक हज़ार से चौदह सौ निन्यानवे जी पी एम है, सैंतीस सौ पचासी से छप्पन सौ पचहत्तर लीटर पर मिनट इसका फ्लो रेट है लीटर पर मिनट में। क्रोम येलो इसका बैरल का कलर है, ग्रीन है नोजल का, बीस P S I. Class A A में जो डिवाइड डिफाइन किया है पंद्रह सौ जी पी एम या उससे अबव, पंद्रह छप्पन सौ साठ लीटर पर मिनट और ग्रेटर, ठीक है। क्रोम येलो उसका बैरल है और लाइट ब्लू से डिफाइन किया गया है आपका टॉप जो नोज़ल है, नोज़ल कैप कलर, और प्रेशर उसका भी बीस पी एस आई डिफाइन, जो कि एन एफ पी ए में ये मेंशन किया हुआ है, ठीक है। अगर आपकी कोई प्रॉब्लम हो तो आप N F P A refer कर सकते हो, ठीक है। फायर फ्लो के लिए टू नाइन वन रिकमेंडेड है, उसमें आप जाके देख सकते हो। तो कैसा लगा आप लोग को ये वीडियो, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। Thank you.